नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर जिसका नाम है Parikshita Academy. और हमारे आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं patwari परीक्षाReview 21 मार्च 2023 1st shift के बारे में। यह वीडियो उन कैंडिडेट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो आगामी आने वाली दिनों में इस परीक्षा में सम्मिलित होने वाले हैं, क्योंकि एक दो दिन में कुछ पैटर्न का जो, जो पेपर का पैटर्न सेट होता है वो रिपीट हो सकता है। ठीक है, इसी संभावना के तहत हम क्वेश्चंस बताने जा रहे हैं और उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो बिना टाइम वेस्ट करें हम आते हैं मुद्दे पर कि आज की शिफ्ट में कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आज का पहला क्वेश्चंस पूछा गया है, बोरी अभ्यारण्य कहाँ पर है। नेशनल पार्क से क्वेश्चंस आने के बाद अब डायरेक्ट अभ्यारण्य पे आ गए हैं। तो ये होशंगाबाद जिले में पड़ता है, जिसे आज नर्मदापुरम जिला कहा जाता है। 518 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और बांस से संबंध है। और इसका जो स्थापना है 1865 में एक वन्यजीव अभ्यारण्य के तहत की गई थी। तानसेन समारोह का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो ये ग्वालियर में किया जाता है। मध्य प्रदेश में कुल कितने आयुध निर्माणी संस्था यानी कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री स्थित है? तो वो है कुल 6। सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है? बचपन से हम पढ़ रहे हैं पंचमढ़ी को। और इससे एक और चीज़ है, पंचमढ़ी से काफ़ी क्वेश्चंस बन रहे हैं दोस्तों, जैसे पांडवों की पांच कुटिया इस तरीके से। तो मान के चलिए पंचमढ़ी एक बार आप फटाफट जो है इसकी रीडिंग लगा लीजिए, इसके सारे जो पॉइंट है फैक्ट कवर कर लीजिए, क्योंकि ये पहले दिन से ही जो है छाया हुआ है और अब लगातार इससे हर शिफ्ट में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। Upper lake boat club Madhya Pradesh में कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो यह एशिया महाद्वीप है। और एक सैन्य अभ्यास पूछा गया था, स्लीनेक्स जो है किसके बीच में होता है? तो ये भारत और श्रीलंका के बीच में होता है और मार्च दो हज़ार, अभी मार्च 2023 में ही स्टार्ट हुआ है, विशाखापट्टनम में, जो कि बंगाल की खाड़ी में है। चलिए अब हम आगे अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। श्योपुर में गणगौर महोत्सव का आयोजन किस आ, आ, किस महीने में किया जाता है? माह में किया जाता है। एक्चुअल में ऐसा है, माह में किया जाता है। तो वो है चैत्र नवरात्र, चैत्र माह, जो कि कल से ही कोइंसिडेंटली कल से हमारा 22 मार्च से स्टार्ट होने वाला है नवरात्र का पहला दिन विक्रम संवत। महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है? तो महारत्न कंपनी वर्तमान में हम बात करें तो कुल 12 है। ये भी हमें जो है याद रखना है, कुल 12 कंपनियां हैं। और इसमें जो आर ई सी लिमिटेड है ये ट्वेल्थ नंबर की कंपनी है, जिसको सितंबर 2022 में ही महारत्न का दर्जा प्राप्त हुआ है। तक्षशिला किसकी राजधानी है? गांधार।
की राजधानी है और ये बारह महाजनपदों में से एक है। तो निश्चित रूप से आपको बारह महाजनपद, उनकी लोकेशन और उनकी राजधानियाँ याद होनी चाहिए। अंतिम ब्रिटिश वाइसराय कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन था। तो आप जो हमारा ल्यूसेंट होता है, ल्यूसेंट के आप अंतिम प्रारंभिक फैक्ट को कवर कर लीजिए। असीरगढ़ के किले में सबसे ऊपर जो जामा मस्जिद है उसका निर्माण किसने करवाया था? तो वो करवाया था आदिल शाह चतुर्थ ने। थोड़ा सा इसको हम हटाते हैं। आदिल शाह चतुर्थ ने 1590 में। और ये जो असीरगढ़ का किला है, एक में जामा मस्जिद है, ये कहाँ स्थित है? बुरहानपुर में स्थित है। और असीरगढ़ के किले का निर्माण किसने कराया था? एक राजा अही नाम के व्यक्ति ने दसवीं सदी में करवाया था। और इस किले को दक्षिण का द्वार यानी कि बाब ए दक्कन भी कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट और ख़ास है दक्षिण का द्वार, या फिर इसको कलोद ए दक्कन भी कहा जाता है, दक्कन की कुंजी। चलिए अगला है, स्वच्छता योजना से संबंधित प्रश्न पूछा गया है और मध्य प्रदेश करंट अफेयर से संबंधित एक प्रश्न आया था। अनुच्छेद और सांसद से संबंधित कुछ इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र में विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह कितने हैं? तो वो है तीन। कौन कौन से तीन हैं? तो है कातकारिया, कॉलम और मारिया। इतिहास से संबंधित निम्न का निर्माण किसने करवाया? कुछ इस प्रकार से एक क्वेश्चन पूछा गया था इतिहास से संबंधित कि निम्न का निर्माण किसने करवाया, ये हमें प्रॉपर नहीं मिल पाया है। अमेरिका की दूतावास जो है, जो दक्षिण कोरिया में खोली गई, ये भी एक संबंधित कोरिलेंट क्वेश्चन है, एक्यूरेट क्वेश्चन हमको नहीं मिला। कृषि को छोड़कर सब पर कर लगाए जाते हैं, कुछ इस टाइप का प्रश्न पूछा था, तो वो संबंधित है अनुच्छेद दो सौ छियालीस से। लेखा प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी, ये क्वेश्चन आया था। किस देश का लिखित संविधान नहीं है, तो जनरली में भी ब्रिटेन का ही होगा, क्योंकि लिखित संविधान मुख्य रूप से यूएसए और भारत का है। महारत्न कंपनियां रिपीट हो गई है, बारह है। मध्य प्रदेश में किस वर्ष निवेश पोर्टल लॉन्च हुआ था, क्वेश्चन ये पूछा गया है। और सिमबैक्स सैन्य अभ्यास किसके साथ करता है भारत, तो ये करता है भारत सिंगापुर के साथ। चलिए, तो ये क्वेश्चंस जो थे आज के General awareness के क्वेश्चंस थे। अब हम आ जाते हैं Science पर और बात करते हैं क्वेश्चनों की। तो जल को शुद्ध करने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है, तो ये क्वेश्चन जो है डिपेंड करेगा बेसिकली ऑप्शंस पर। क्लोरीन का भी इस्तेमाल करते हैं और फिटकरी का भी करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑप्शन क्या थे, ये मायने रखता है। दाब का क्या सूत्र है, क्वेश्चन आया है, तो दाब का क्षेत्रफल है बल बटा क्षेत्रफल। दाब की एसआई मात्रक पूछ लिया गया है, तो वो है पास्कल। एक कवक से संबंधित रोग आया है, ऑप्शंस के ऊपर भी ये क्वेश्चन डिपेंड करते करेगा कि कौन-कौन से रोग कवक से संबंधित पूछे गए थे। निम्न में से कौन प्रबल क्षार है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन एक बना है। केमिस्ट्री में से एसिड बेस से निरंतर क्वेश्चन आ रहे हैं, तो यहाँ पर भी क्वेश्चन इस प्रकार से बना है। और प्रदूषण भी कई शिफ्टों से अभी तक छाया हुआ है, तो उद्योगों से निकलने वाले प्रदूषण के ऊपर क्वेश्चन बना था। अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें तो पूछा गया है कि जीन किससे बने होते हैं, किस प्रकार का क्वेश्चन आया था। एक एटीपी में कितने कैलोरी ऊर्जा होती है, तो वो होती है सात दशमलव तीन किलो कैलोरी। अब एक प्रश्न पूछा गया है, आधुनिक आवर्त सारणी के आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु का आकार क्या होता है, तो इसका आंसर है कम होता है। ठीक है, एक ही आवर्त में अगर हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो परमाणु का आकार छोटा होता जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनों के प्रति जो अफेक्शन होता है, एफिनिटी होती है, वो बढ़ती जाती है। जो ही ज्योति यू ये क्वेश्चन से ध्रुवीय ज्योति, एक्चुअल में ध्रुवीय ज्योति का घर क्या कहलाता है, तो यह कहलाता है वायुमंडल का ऊपरी भाग। वायुमंडल का ऊपरी भाग जो है ध्रुवीय ज्योति का घर कहलाता है। एक प्रश्न ये आया है, सर्वाधिक गीगाबाइट मेमोरी। अब अब हम आ जाते हैं computer के प्रश्नों पर, और computer में क्वेश्चन आया था लगभग कि सर्वाधिक गीगाबाइट मेमोरी फील होती है। इस प्रकार से कोई एक स्टोरेज डिवाइस दे रखी थी और उसमें पूछा था कि किसमें सबसे ज़्यादा मेमोरी आती है। ठीक है, प्रथम पीढ़ी के computer से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, एम एस पावर पॉइंट से भी कुछ संबंधित था, राउटर से संबंधित था, सभी computer को आपस में जोड़ने को क्या कहते हैं, क्वेश्चन ये आया था। मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से आज आप किस प्रकार से संचार भेज सकते हैं, तो I think ये भी ऑप्शन अगर रहते हैं तो हम इसको क्लियरली आंसर दे पाते हैं। सी पी यू, रैम, कीबोर्ड यानी कि इनपुट आउटपुट आ गया इसमें कीबोर्ड के अंतर्गत, सॉफ्टवेयर, इंटरनेट और ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित प्रश्न पूछे गए। हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में पूछा गया है कि नवरात्र में कौन सा समास है, तो नवरात्र में समास है द्विगु समास। ठीक है, पुस्तक मेज पर रखी है में कौन सा कारक है, तो पुस्तक मेज पर रखी है में अधिकरण है, ये है। द्विगु समास का उदाहरण है, तो इस प्रकार से चार ऑप्शंस दिए हुए, तत्सम समास, अलंकार, रस, मुहावरा, लोकोक्ति से क्वेश्चन आया है। और सर्वसम्मति का पर्यायवाची क्या है, एक प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछा गया है। उद्दीपन विभाव के बारे में बताइए, एक प्रश्न ऐसा आया है। और ये क्वेश्चंस बेमेल को छाटिए, ठीक है, एक्चुअल में ये ऐसा है, बेमेल को छाटिए, यानी कि चार असंगत दे रखे थे और उनमें से एक जो उनसे कोरिलेट नहीं करता था उसके बारे में बात की गई थी। गर्मियों में रोज़ नहाया जाता है में कौन सा वाक्य है, ये प्रश्न आया था, तो इसका आंसर है भाववाच्य। जो प्रमाण करने योग्य हो उसके लिए एक शब्द में पूछा गया था। ठीक है, तो इस प्रकार से ये एक शब्द में क्वेश्चंस भी आ रहे हैं। अपने चिलम भरने का मेरा झोपड़ा जलाते हो, कुछ इस प्रकार से लगभग मिलता जुलता कोई मुहावरा दे रखा था और उसका अर्थ पूछा था। जड़ काटते जाए पानी देते जाए क्या है, ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न आया था, तो इसका आंसर है लोकोक्ति।
ए एवं अजी, ठीक है, अतीत अजीत नहीं है, ए एवं अजी जो है किस प्रकार के कारक है, ये क्वेश्चन आया था, तो इसका आंसर है संबोधन कारक। हर्ष, यात्रा, पीड़ा और खेद में असंगत क्या है ये पूछा गया था, तो हर्ष। और योगरूढ़ शब्दों का उच्चारण जो है पूछा गया था, तो ये भी ऑप्शंस पे डिपेंड करता है, तो मैक्सिमम हमने हिंदी के भी बता दिए। तो फ्रेंड्स, आज के हमारे वीडियो में हमने मुख्य रूप से General awareness, science, computer और हिंदी की क्वेश्चंस की बात की है। अब हम यहाँ पर मैथ्स की और रीजनिंग की भी बात करें तो बेसिक वही चीज़ है और इंग्लिश की जो हर वीडियो में कॉमन है, स्पेसिफिक फ़िलहाल अभी हम नहीं बता पाएंगे, सो हम इस पे भी बातें नहीं करते हैं। आपको इनके सारे, अ, जो है टॉपिक और ये कवर करना, अ, है जो जनरली आप पढ़ रहे हैं। तो बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा है, लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Have a nice day and thanks for watching.